मुझ आयाना में आपका स्वागत में बेल्ट वाली सलवार की कटिंग करने के लिए सबसे पहले और मैंने इसके कुपड़े को दो कर लिए फिर मैंने के कपड़े कावल कर चार करते कर लिया है क्यार अचितरों प्रक्राइब कर लिया है उसके और मैंने इसको पल्ले के निशान के ओपर ही कर लिया है लिए किनारे के उपर से बہलकुल सिधा कर लिया है उसके बार time की वी बैल्ट शेौट जोडार जयुँ ऐ ढाा हुख गोवर भी रख सकते हो 14 इंच का रख सकते हो अगर आपके वास में मियानी का कपड़ा ज्यादा बचता है तो उसके बाद में मैंने इसका नीचे से कुंदा काट लिया है डो ड़ा इंच का उसके बाद में मैंने इसको यहां से कट कर दिया है 13 इंच के उपर यह 13 इंच के ओपर कट करने के बाद में हम इसी जो कुंदा काटा है इसको गुलाई में घुमा देंगे मतलब इसको रिवर्स कर देंगे हम और इसी के ओपर जो यह दो कुंदे काटे हूँ है इसी के ओपर यह दो कुंदे हम लोग रख देंगे अभी जो हमने दो कुंदे काटी है इसके यही वाले दो कुंदे मैंने इसके ओपर रख दी है उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे कि इसी कुंदों के ओपर बराबर बराबर से हम इसको किनारे की कैंची केंची से कटिंग करते जाएंगे हम इसको सीजर से यह हमने इसको सीजर से कटिंग कर दिया अब इसके हमार पास में चार कुंदे आगे हैं अभी हमने इसका गोड़े की कटिंग करनी है मियानी काटनी है और बेल्ट का पीस काटनी है जी हमने इसका इसके चार कुंदे निकाल लिए हैं चार कुंदे निकालने के बाद में हम इसको मियानी का कपड़ा लगा देंगे इसके अंदर मियानी रख़्क था मियानी हुए उसके जा हम आप सब्सक्राइ Partners पीस बचाहिए कि इसके अंदर जो प्लेट है उसकी बढ़ जाएग तो चल्षा हैं हमारे को यह तो हम इसको यहाँ पर लिख भी सकते मेयनी हैं जिस से सल्षा बनाने वे का सभ्धा त। पता रही यूदा कर ली है प्रोसीजर हमने करना है इसको क्या करना हमने यह से उपर से चटाई करके ब्रुकुल स्टेट कर देना है उसके बाद में पांच इंच का उपर से बैल्ट रख और यह 35-36 इंच के लंबाई अमने इसकी रख लिए उसके बाद में इसका पहुंचा रखना वह लिख के हम इसको साइड पर रख देंगा और इसकी बैल्ट है जितनी इसकी बैल्ट जो है ना मैंने काटी है चोड़ा दूनिया 28 इंच की बैल्ट क्यार काटी है आप अपने इसाफ से देख लेना